करते हैं आप सभी का स्टार के स्टडी पॉइंट में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023, जो कि आप लोग को 6 तारीख को है बायोलॉजी का पेपर। तो इसमें काफ़ी इम्पोर्टेंट सेशन रहेगा ये प्रिपरेशन के लिए, ठीक है ना। तो इसमें हम लोग मोस्ट 35 VVI question करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फटाक से वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और पहली बार जो चैनल पे विजिट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसका star study point in dot com description में लिंक मिल जाएगा, यहाँ से और भी मॉडल सेट का प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है ना। बहुत कम समय बचा है, तो चलिए जल्दी जल्दी आप लोग क्वेश्चन का रिवीजन कीजिए। तो ये रहा आप लोग के लिए पहला क्वेश्चन कि ओपेरॉन एक जीन जो कि रिप्रेसर प्रोटीन बनाता है उसे क्या कहा जाता है। A gene of the operon which the forms the repressor proteins is called, तो इसको कहा जाता है रेगुलेटर जीन। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू नहीं, टेटनस द्वारा उत्पन्न विष किसे प्रभावित करता है, यानी toxin produce by the tetanus affected. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वॉलेंट्री मसल्स, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर, एड्स विषाणु में क्या होता है, यानी एड्स वायरस पर्पोज। तो एड्स एड्स विषाणु में जो होता है वह सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर, तंबाकू की लत किसके कारण होती है? एडिकेशन टू the तंबाकू is the caused by, तो ये निकोटीन पाया जाता है इसमें, ठीक है ना। ये एक नशीला पदार्थ है निकोटीन, इसी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर की घरेलू कचरा किस प्रकार के प्रदूषण का गठन करता है? Domestic waste constitute which type of pollution, तो ये बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूशन होता है, यानी जैव निम्नीकरण प्रदूषण प्रदूषक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, निम्नांकित में से कौन जल प्रदूषण का सामान्य संकेतक जीव है? Common indicator organs of water pollution in which flowing, तो वाटर पॉल्यूशन का जो इंडिकेटर होता है वो होता है विचनोरिया कोलाई, यानी ई कोलाई बैक्टीरिया हो, होता है जो वाटर पॉल्यूशन का इंडिकेटर होता है। तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, बॉम्बे डक क्या है, यानी बॉम्बे डक इज, तो बॉम्बे डक जो है ये एक फिशेज का है एक प्रकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर, लाइसिन से प्रचुर शक्ति रक्त तथा प्रोटीन इस इनमें से किसकी किसमें है? शक्ति retin and the protein are lysine rich the varieties of which of the following, तो ये मिर्जा यानी मक्का का वैरायटी है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर, बाइल का वीर्य किसमें संचित होता है? Bulls semen is stored stored in, तो ये लिक्विड नाइट्रोजन में कंजर्व करके रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर, रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है, यानी protein is, uh, in silk threads is. तो, अ, रेशम के धागे में जो प्रोटीन पाया जाता है वो फैब्रिन होता है, ठीक है ना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलेवन नंबर, लेडिंग कोशिकाएँ क्या कहलाती है, यानी लेडी सेल सेक्रेट। तो ये टेस्टोस्टेरोन कहलाती है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व नंबर, मुख्य गर्भ निरोधक निम्नांकित में से किन संयोजक का बना होता है, यानी कि oral contraceptive is the composed of which of the following combination. तो ये एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्टेरोन का बना हुआ रहता है, ठीक है ना। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, डीएनए प्रतिकरण के दौरान लैंगिक स्ट्रैंड का निर्माण होता है। लैंगिक strand during the DNA replication is formed. ये इन शॉर्ट सेगमेंट्स होता है, यानी छोटे खंडों में होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, फ्रेम विस्थापन उत्परिवर्तन कब होता है? Frame shift mutation is occurs when. तो ये बेसिस is the deleted और एडेड होता है, यानी जब बेस का विलोपन या निवेशन होता है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर, वॉवेल परिकल्पना किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? Vowel hypothesis was proposed by, तो ये क्रिक के द्वारा दिया गया था, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर, आरबीसी के पतन का कारण क्या है? Which ones cause degradation of RBC. तो आरबीसी के डिग्रेशन के कारण क्या हो जाता है? आर्सेनिक कंपाउंड्स होता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर, जल स्फुटन किससे बनता है, यानी water blooms are formed by. तो वाटर ब्लूम्स जो फॉर्मेड होता है वो प्लैंक्टोनिक एल्गी से होता है, यानी प्लैंक्टोनिक शैवाल से होता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, मिट्टी का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? Formation of soil takes place by the process of. तो फॉर्मेशन ऑफ जो सॉइल होता है वो मल्टिंग, ठीक है ना, वेदरिंग, इसके बाद है पेटोजेनेसिस या बोथ बी और सी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए मेल्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, नाइनटीन नंबर, जलोद्भिद की एक विशेषता क्या है? Characteristic the feature of the hydrophytics is. Hydrophytics भी एक प्रकार का प्लांट है जो जल में उगते हैं, तो इसमें आर्चिनियमा आता है, यानी एरेनकाइमा होता है, ठीक है ना। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर, फफूंद है कि अंतरकोशिकीय किसमें होता है? फंगल हाइपर रीमेन इंटरसेलुलर इन, तो ये इंडो माइक्रोक्रेज्मिया में होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question twenty one number, pleiotropy gene कैसा लक्षण प्रारूप होता है? Pleiotropic gene shows the which type of phenotype, तो ये मल्टीपल फिनोटाइप होता है, यानी विभिन्न लक्षण प्रारूप होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू नंबर, निम्नांकित में से निम्नांकित में दो जीनों के लिए विषम युग्मी जीव कैसा होगा? यानी heterozygous organs organism for two genes in the following shall be, तो ये कैपिटल आर स्मॉल आर और कैपिटल वाई स्मॉल वाई इस प्रकार का होता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री नंबर, निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय पशु है? Which ones is the national aquatic animals of the India? ये तो सबको पता होगा कि ये तो जनरल नॉलेज का भी क्वेश्चन है। तो ये क्या होता है? डॉल्फिन होता है, तो रिवर गंगीय डॉल्फिन होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इसका राइट, क्योंकि यहाँ पे गैंगटिक शार्क है तो शार्क तो होता नहीं है, ब्लू व्हेल भी नहीं होता, सी हॉर्स भी नहीं होता है, यहाँ पे गंगीय डॉल्फिन होता है, ठीक है ना। तो ए इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Next question twenty four number, in situ संरक्षण के अंतर्गत कौन सा शामिल नहीं है? Which is not the include the under in situ conservation. तो इन सिटू कंजर्वेशन के अंडर जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व नहीं आता है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे नॉट पूछा था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फाइव नंबर, आणविक कैंची जो डीएनए को विशिष्ट स्थल पर काटती है वो है, यानी कि molecular scissors which the cut DNA at the specific site is, तो इसको कहा जाता है रिस्ट्रैक्शन इंडोन्यूक्लियस, यानी प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एस सी आई डी के लिए जीन थेरेपी में संवाहक के रूप में प्रयुक्त होता है? Which of the following is the use of vector in the gene therapy और एस सी आई डी? तो इस प्रकार का जो होता है वो रेट्रोवायरस होता है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, कौन सा मनुष्यों में अवशेषी अंग है? Which are the vestigial organ in a human? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का ऑल ऑफ दीज हो जाएगा सभी, यानी कि नेक्टोटेंजिली पूंछ केसरू का अकल च विजडम टीथ नेक्टो नेक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन और टेल वर्टिब्रेट, ये सब का यूज़ नहीं होता है हमारे बॉडी में, वर्क में नहीं आता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर, बीटी कपास निम्नलिखित में से किसका प्रतिरोध करते हैं, यानी BT cotton genes the repel which of the following. तो ये इंसेक्ट पेस्ट होता है, यानी कीटों से बीमारी होता है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन नंबर, पीसीआर में प्रयुक्त टी ए क्यू पॉलीमरेज का स्रोत कौन सा है, यानी source of the T A Q polymerase used in PCR, यानी पॉलीमर चेन रिएक्शन जो होता है, तो इसमें थर्मोफिलिक जीवाणु होता है, यानी थर्मोफिलिक बैक्टीरिया, तभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, अनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा इंसुलिन के उत्पादन में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used in the productions of the insulin by genetic engineering. तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में इंसुलिन होता है वो इचिनोरिया कोलाई होता है, ठीक है ना, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन नंबर, योगतम की उत्तरजीविता का विचार किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया था? Survival of the fittest thought was the proposed by, तो ये दिया गया था हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, निम्नलिखित में से किसका उपयोग हरित खाद जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? Which of the following is used as green manure bio fertiliser. तो ग्रीन मैन्योर फर्टिलाइजर जो होता है वो ढैंचा एक प्रकार का पौधा होता है, ठीक है ना, जिसको क्या किया जाता है कि उगा करके और खेत में ही उसको सड़ा दिया जाता है और उसे बायो फर्टिलाइज़र तैयार किया जाता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, निम्नांकित में से कौन सा एक जीवित कीटनाशक है? Which of the following is a microbial insecticide. तो ये है बेसिलस थ्रेसिजिनियस, तो सी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा होमो सेपियंस का प्रत्यक्ष पूर्वज है? Which amongst the following is the direct ancestors of the homo sapiens. तो होमो सेपियंस सेपियंस किसका था? मानव का था। मानव का जो पूर्वज था उसको क्या कहा गया था? होमो इरेक्टस कहा गया था। तो बी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, वाहित मलजल के प्राथमिक उपचार में निम्नांकित में से कौन सा कदम शामिल है? The primary treatment of the sewage water involves which of the following step.
तो इसमें फिल्ट्रेशन एंड द सेडिमेंटेशन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आप लोगों के लिए, ठीक है ना। तो इसको ज़रूर से पढ़ करके आप लोग जाइएगा एग्ज़ाम देने के लिए, काफ़ी अच्छे से एग्ज़ाम होगा, ठीक है, क्योंकि बहुत अच्छा प्रिपरेशन है आप लोगों का। और अंत में क्या करना है, सिर्फ रिवाइज़ करना है, ठीक है, न्यू कुछ नहीं पढ़ना है, जितना पढ़े बस उसी को रिवाइज़ करना है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह से और भी सेशन लेकर के आएंगे। तो थैंक यू, प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है ना, सब अच्छा ही होगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.